शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। सोमवारी काॅर्टर के शाहू गार्डन में गुंडों का आतंक, शाहू गार्डन की हुई लचर हालत। सोमवारी काॅर्टर के शाहू गार्डन में दारू और अवैध कामों का बोलबाला है आदि कई बातों से इस गार्डन की पहचान आज शहर भर में हो रही है। इस और पुलिस प्रशासन, एनआईटी प्रशासन ध्यान देने की मांग सोमवारी काॅर्टर के परिसर के नागरिकों ने की है।
दर्शकों, इस समय में INBCN की टीम सोमवारी काॅर्टर परिसर में है। ये वही सोमवारी काॅर्टर का परिसर है जहां पे आप देख सकते हैं कि एक यहां पे मनपा द्वारा गेट बनाया गया था, जहां पे स्वर्गीय शहीद राजेश शाहू प्रवेश द्वार मनपा यह लिखा गया है। और इसी गेट के बाजू में है एक वो गार्डन, जिस गार्डन को यह नाम दिया गया था स्वर्गीय राजेश शाहू गार्डन। नाम जो दिया गया था वो राजेश शाहू इनके कामकाजों को देखते हुए, जो शहीद हुए थे उनको देखते हुए लोगों ने सम्मान के प्रति उनका नाम यहाँ पे दिया था। और ऐसे शहीदों का जब नाम देते हैं तो उनकी, उनका गौरव बनता है। मगर अफसोस कि आए दिन इसी परिसर में इसी गार्डन की वो लचर हालत बनी हुई है। हम आपको सिलसिलेवार सब बताने वाले हैं। अब हम आपको भीतर ले चलते हैं। तो इस गार्डन की खासियत यह है कि यहाँ पे काफ़ी अच्छा फाउंटेन भी था शुरू, लेकिन बारिश की वजह से ये बंद है, नहीं तो ये गार्डन अपने आप में एक है। लेकिन कुछ दिनों से जहाँ शरारती तत्व यहाँ पे जिनका जो कामकाज जो जारी है, उससे कहीं ना कहीं लोगों में एक दहशत का माहौल है। और अच्छा खासा इस गार्डन को आप देख सकते हैं कि यहाँ कूड़ा कचरा बड़े पैमाने पे, यहाँ पे ये देखिए, ये शराब की बोतलें, मैं हाथ नहीं लगाना चाहूँगा, आप थोड़ा सा यहाँ पान करके देखिए, अलग अलग कंपनी के शराब यहाँ अंग्रेजी शराब के दिखाई देते हैं, बड़े बड़े पानी के बोतलें दिखती है। और कूड़ा कचरा इस, इस तरह फैला है मानो जैसे बिच्छू हो, सांप हो, इसमें हो सकते हैं। अगर यहाँ कोई गार्डन में घूमने फिरने के लिए कोई छोटे बच्चों के साथ अगर उनके अभिभावक आते हैं, अगर उन्हें कुछ सांप ने काट लिया तो बड़ी दुर्घटना हो सकती है। उससे भी कई बड़ी दुर्घटना रात को यहाँ पे शरारती तत्व बैठते हैं। गार्ड हमारे साथ में उन-, उनसे जानना चाहेंगे। आप बताइए, क्या रात के समय आप यहाँ रहते हो?
नहीं जी।
क्या, क्या कितने, कब, क्या समय होता है आपका?
मेरा सुबह छः बजे से दो बजे तक रहता, दो बजे आने वाला वो दस बजे तक रहता।
रात को जिस सुबह हो या दिन हो, यहाँ पे कुछ शरारती तत्व दारू पीते हैं?
नहीं, दिन में नहीं होते साहब, दिन में नहीं होते।
दिन में नहीं होते।
नहीं।
आ, आप यहाँ पे काका एक सफाई करते हैं यहाँ के, काका बताइए, रोजाना आप सफाई करते हो, क्या लगता है आपको, क्या क्या निकलता है सफाई में कूड़ा कचरा?
ये कचरा, दारू की बोतल है, अपना पानी की बोतल ये मिलता है बस। ज़्यादा ज़्यादा करके यही मिलता है, बाकी इसका सिवा दूसरा मिलता ही नहीं यहाँ पे।
गार्डन में खुली सांस के साथ ऑक्सीजन मिलना चाहिए, ये बात तो क-, काफ़ी हद तक तय है, मगर आए दिन गार्डन से जो चीज़ें चाहिए वो तो मिल नहीं रही, लेकिन यहाँ गुंडों और शरारती तत्वों का जमावड़ा लगा रहता है। तो इसी के बाजू में ठीक पुलिस थाना भी है, मगर पुलिस भी पूरी तरह से ध्यान नहीं दे रही है, ना यहाँ के पार्षद दे रहे हैं। कुछ ऐसे यहाँ पे लोग हैं इसी बस्ती से, आइए उनसे हम बात करना चाहेंगे कि उनकी अपनी क्या राय है। सर ये बताइए कि आप यहीं पे रहते हो, क्या कहना चाहेंगे इस गार्डन को लेके?
मैं ये बोलना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो पोजीशन है, ये गार्ड आप यहाँ के ड्यूटी करते हैं, ये अपनी ड्यूटी ज़्यादा से ज़्यादा आठ बजे तक रहते हैं लोग। आठ के बाद में सब ये लोग इनके जो बस्ती के नॉन क्रिमिनल क्रिमिनल जो लड़के आते हैं वो बैठ जाते हैं। और क्योंकि यहाँ पर पोजीशन है, सब गेट टूटे हैं, ये वाला है, सामने वाला गेट है छोटा वाला, और उस साइड तीन गेट टूटे हैं। अभी क्या था लॉकडाउन में तो ताले बंद थे, अभी और मालूम नहीं अभी तक के ताले रहेंगे कि नहीं रहेंगे, इनका कोई भरोसा नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल, लॉकडाउन के चलते ये थोड़ा सा इस तरह का कामकाज हो रहा है और लॉकडाउन नहीं कहा जा सकता क्योंकि जो शरारती तत्व है उनमें वो फितरत होती है और फितरत के हिसाब से वे लोग काम करते हैं, यहाँ पे शराब पीते हैं। सर, आप क्या कहना चाहेंगे, इसी परिसर से आप रहने वाले हो, इस गार्डन को लेकर क्या है आपकी प्रतिक्रिया है?
यहाँ पर ऐसा है कि असामाजिक तत्व जो है वहाँ पर उधम मचा के रखे है गार्डन के अंदर में।
जी।
इसके अंदर में सब पंद्रह सोलह सत्रह साल से ऊपर से लेके अठारह बीस बाईस साल के उम्र वाले यंग यूथ इधर आ जाते हैं। साथ में उनके साथ में कुछ लड़कियाँ भी आ जाती है, इधर बैठती है। और यहाँ पे कारपोरेशन की तरफ से कुछ ध्यान नहीं दिया जा रहा है। पुलिस प्रशासन की एक टीम आती है, दस मिनट के लिए रुकती है, पेट्रोलिंग दे के चले जाती है, जबकि उसका समय यहाँ पर ज़्यादा टाइम चाहिए। यहाँ पे रात में ग्यारह बजे तक के यहाँ के सब ये उल्टा सीधा काम इधर चलते रहता है, शराब पीना और पत्ते खेलना वगैरह वगैरह। आजू बाजू के जो रहने वाले कॉलोनी के जो लोग हैं इनसे वो तंग हो चुके हैं। हम तो लोग सीधे साधे लोग हैं, हम लोग इस बात को फेस नहीं कर सकते हैं। तो प्रशासन ने, हमारे कारपोरेटर ने इसकी तरफ ध्यान देकर हमारी मदद करनी चाहिए और ये असामाजिक तत्वों को लॉक करना चाहिए, इसको काउंटर करना चाहिए और नागरिकों की मदद करनी चाहिए, ऐसा ही मेरा कहना है।
सोमवारी काॅर्टर का जिस गार्डन के बारे में बात कर रहे थे उनका नाम शहीद राजेश शाहू। राजेश शाहू इसी परिसर में रहने वाले थे। कारगिल युद्ध के दौरान उनको शहादत हुई और शहादत के चलते उनका नाम दे शहर के नागरिकों ने इस गार्डन को देने की मांग की गई थी, जिसके चलते मनपा प्रशासन ने इस गार्डन का नाम शहीद राजेश शाहू के नाम से दिया था। इतने बड़े क्रांतिकारक और शहीदों का नाम जिस गार्डन को मिला है, लेकिन उसकी जो लचर हालत हुई है, आखिर वो उसकी रोकथाम कैसे हो सकती है, ये सवाल अब भी बना हुआ है। इस समय में उनके भाई हमारे साथ में मुकेश शाहू है, उनसे जानना चाहेंगे। मुकेश, आप ये बताएं कि जिस तरह से आपके शहीद भाई का नाम इस गार्डन को दिया गया था, मगर जो लचर हालत बनी आज गुंडों का जो तत्व है, शरारती तत्व, उनका एक यहाँ पे डेरा रहता है। अब ये गार्डन न होने के बाद एक बहुत बड़ा उन लोगों का ऐसा एक बैठने उठने का एक ऐसी जगह जो बन गई है, क्या कहना चाहोगे?
अभी क्या बोलना, इसमें यहाँ पे कितनी बार हमने कंप्लेंट करे हैं, लेकिन यहाँ पे आसपास के लोगों को भी और नगर से कोई बता कि सब चीज़ की समस्या करके भाई के नाम से इतना गार्डन बना और इसे शहीद, देश का शहीद होने के बाद में यहाँ पे कोई देख रेख नहीं है। हमने कितनी बार पुलिस कंप्लेंट भी करे, पुलिस वाले भी कभी आते हैं देख के चले जाते, उनके दोस्त भाई निकलते कोई ध्यान देते नहीं। नगर से कोई बहुत बार कंप्लेंट करे, लेकिन वो भी अनदेखा करते हैं कि यहाँ पे रोज का नाटक करके अनदेखा करते, खुरापती करके या गार्डन करके।
और गार्डन का नाम ज़बरदस्ती नगर सेवक का काम है, ध्यान देना चाहिए, लेकिन वो यहाँ पे कोई ध्यान देते नहीं है।
सर ये बताइए कि इस समय में तमाम मंत्रिमंडल के मंत्री और नगर सेवक हो, पार्षद हो, विधायक हो, सांसद हो, ये तमाम तमाम और लाखों INBCN के दर्शक आपको गौर से देख भी रहे, सुन भी रहे, ऐसे लाखों दर्शकों के लिए क्या कहना चाहेंगे इस गार्डन को लेकर, क्या सुझाव है आपके पास?
अभी सबने समझना चाहिए कि इतना बड़ा शहीद हुआ, अपने देश के लिए शहीद हुआ क्रांतिकारी राज, राजेश शाहू, और ये सबका सहमति से सब होना चाहिए कि गार्डन में ऐसी कुछ होना है, सब लोगों को ध्यान देना चाहिए। अभी अब अभी मैं भाई होने के नाते मैं कितना कर सकता हूँ, मेरे से जितना बनता था उतना मैं करता हूँ, लेकिन बाकी लोगों की सहमति से कोई कोई ध्यान देगा, कोई ध्यान देता, कोई अनदेखा करता। तो सबने मिलजुल होकर ये सब करना चाहिए कि दोबारा ऐसा ना हो। दुनिया भर की समस्या गार्डन में ये सब पड़ा रहता, गेट का नाम टूटा हुआ पड़ा है, पानी की समस्या, बहुत समस्या, बहुत लोग आके बैठे हैं, काफ़ी बहुत सी बातें यहाँ पर। और कितनी बार मैंने एप्लीकेशन दिया हूँ थाने में, कितनी बार मैंने एनआईटी में दिया हूँ, नगर से बोलता कारपोरेशन में नहीं, एनआईटी का है, बहुत सी प्रॉब्लम है। अभी क्या कितना बोलना आदमी ने, बहुत काफ़ी दिन से तकलीफ है ये।
जो इस प्रकार के कामकाज करते हैं उनके ऊपर पूरा अंकुश लगाना चाहिए, क्योंकि लोकतंत्र वाले, लोकतंत्र में जीने वाले लोगों के साथ इस तरह का भद्दा मजाक दोबारा न हो, क्योंकि वे आज़ाद देश के आज़ाद नागरिक है, गुलाम नहीं। उस गार्डन की जिस प्रकार से लचर हालत हुई है, इस समय में हमारे साथ में पार्षद सतीश होले है, आइए उनसे जानना चाहेंगे। होले जी, ये बताइए कि जिस तरह से शहीद राजेश शाहू गार्डन जो नाम दिया गया है, उस गार्डन की लचर हालत हुई है, हाल ही में एक हत्या भी हुई है, वहाँ पे जो तार का कंपाउंड है पूरी तरह से टूटा फूटा है, इतना नहीं तो शरारती तत्व तो वहाँ पे दारू पीते हुए नजर आते हैं, रात में वहाँ पे बहुत बड़ा आतंक रहता है। आप एक पार्षद हो, एक जिम्मेदार नागरिक हो, क्या आपको नहीं लगता कि ये सब नहीं होना चाहिए? क्या करना चाहोगे इसके लिए?
आपके जानकारी के लिए ये गार्डन एनआईटी की तरफ है, महानगर पालिका की तरफ अभी जस्ट हैंड ओवर हो रहा है और पिछले दो साल से यही प्रक्रिया हो रही है। एनआईटी कारपोरेशन, एनआईटी कारपोरेशन, अभी तक कारपोरेशन का हैंड ओवर हुआ नहीं है। लेकिन वहाँ जो फाउंटेन लगा है वो कारपोरेशन लगा है, वहाँ जो इंस्ट्रूमेंट लगे व्यायाम करने के वो कारपोरेशन ने मैंने खुद लगाया और वहाँ पे चेयर, लेकिन असामाजिक तत्व इतने हैं कि वो वहाँ का हाईमास्ट तक बंद कर देते हैं, वहाँ अंधेरा करते हैं, दारू पीते हैं। ये तो पुलिस डिपार्टमेंट का काम है कि उनकी एक आधी विजिट अगर हो, पेट्रोलिंग अगर रेगुलर रहे तो क्राइम रुक सकता है।
तो इस, इस विषय को लेकर क्या आप कभी पुलिस वालों से बात किया?
हाँ, कई बार ओरली बात होती है कि सर एक आधा पेट्रोलिंग बढ़ा दो, पेट्रोलिंग बीच बीच में बढ़ते रहता है। पुलिस डिपार्टमेंट में पेट्रोलिंग करता है, लेकिन अभी कोविड की वजह से शायद वो भी बड़े थक गए, इसलिए इतने में थोड़ा प्रमाण कम था।
और सतीश जी, ये बताइए कि जिस प्रकार से आपने कहा कि मैंने ओरली उनको बताया, लेकिन लिखित रूप से आपने ऐसी कोई शिकायत पुलिस थाने में करने का विचार आपका है क्या इन शरारती तत्वों को लेकर?
ये डिपार्टमेंट इतना भारी है कि इनको अगर मैं लिखित में कंप्लेंट कर दूँ तो ये बदमाशों को नाम बताए कि तुम्हारा नगर सेवक कंप्लेंट करता है, इसलिए मैं ओरली कंप्लेंट करता हूँ पुलिस को।
तो फिर इसमें डरने की क्या बात है, क्योंकि आप तो एक पार्षद हो, आप तो
डरने का विषय नहीं है, पूरे गांव का ठेका नगर सेवक नहीं, आमदार खासदार भी शहर में और वहाँ रहने वाले लोग भी हैं।
किसी न किसी आदमी का तो काम है। मैं तो वहाँ चौबीस घंटे नहीं रहता। जो भी वहाँ है उसका काम है कि एक फ़ोन पुलिस स्टेशन करे। मेरे को जैसा दिखता है एक टेलीफोनिक कंप्लेंट करता हूँ ताकि अर्जेंट पुलिस डिपार्टमेंट वहाँ आए। हमेशा लिखित रहे कंप्लेंट करना ये नहीं जमता है, पॉसिबल नहीं है।
तो गार्डन को लेकर हमने इनसे बात किया तो इन्होंने ये कहा कि नागरिकों की भी यह जिम्मेदारी है, वे भी पुलिस को कंप्लेंट कर सकते हैं। और जिस प्रकार से गार्डन की जो लचर हालत हुई उसके बारे में जब हमने उनसे पूछना चाहा तो उन्होंने कहा कि एनआईटी की तरफ ये दिया गया है, अभी कॉरपोरेशन की तरफ हैंड ओवर करना भी बाकी है और जैसे ही हो जाएगा तो इस गार्डन का फिर से सौंदर्यकरण किया जाएगा। लेकिन शरारत शरारती तत्वों पर अंकुश लगाने का काम पुलिस का है और पुलिस को सहयोग करने का काम जनता का है। हमने भी कई बार ओरली बताया, अब नागरिक भी बताए, यही मांग इस समय में पार्षद सतीश ओले इन्होंने की है। कैमरा पर्सन वीरेंद्र खोबरागड़े के साथ संजय मेरे, INBCN news, nagpur.